हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल सवीता की रेस्पीज दोस्तो ओल यह सूरन की सब्जीतों आपने हजारों बार बना कर खाई होगी लेकिन उसके क्या कोपते बनाया है अगर नहीं बनाया है तो इसे चरूर ट्राय करें बहुत ही टेस्टी शॉफ्ट और स्वाधि जिसे जीमिकन भी करते हैं इसे अच्छे से पानी से दोके उसे कट कर लेंगे और उसे बॉयल करने के लिए कूकर में डालेंगे अब उसमें डालेंगे हम पानी पानी उतना है डालेंगे जितना की वो अच्छे से डूब जाया है अब उसमें हम एस्टी चमच नमक ये चुटी चमच हल्दी पॉडर और दो लीवुक किरस हमने निकाल के रखे थे उसे डाल देंगे और इसकी लीड लगाकर तीमें आज पर दो सी तीन सीटी आने तक वायल कर लेंगे दो सी तीन सीटी होने के बाद कुकर को केस उतार लिया है और देखिए बोल किते अच्छी सी वायल हो चुके हैं तो बसी सी चन्नी में डाल करके चान लेंगे ताकि इसकी सारे पानी निकल जाए और इसी ठंड़ होने के लिए रख देंगे और जब तक यह ठंड़ हो रहा ठंड़ हो चुका है जबने के निकले माल अच्छी चीम characterized देखिए बहुत अच्छे से इजली मैस हो जाता है मैस वने के बाद इसके उपर हम आदा कटा वह प्याज डालेंगे एक चुटी चमच लालमेज पॉडर एक चुटी चमच धनिया पॉडर एक चुटी चमच गरम मसाला पॉडर थोड़ा से खड़ा जीरे डालेंगे और साथ में कोपत के बादेंग के उपर डीपेंट करती है थोड़ा सा नमक डालेंगे जयान लिए नमक हमने पहले भी डाला रखा था इसलिए नमक थोड़ा कम ही डालेंगे और इन सबी को अच्छे से मिला लेंगे हम इसमें ज्यादा बेशन ही डालना है नहीं तो हमारी कोपते हाड हो नहीं गोए हाथों में लेकरकि उसके छुटे छोटे कोपते बना ये और उन कोपतो को मेंदे में зов कर लेंगे ऐसा करने से जब हम इस से फ्राइय करेंगे तो हमारे कोपते टेल में जा के फड़ espa Line इसी तरष तरह से हम दूसरे कोपते भी बना करके रिडिक कर लेते हम कोप्ते को जाए आख अपनी साफ से चोटी बड़ी कर सकते हैं इसी तरह से हम बाकी सभी कोप्ते को भी बना करके डलेते हैं तो देखिए सभी कोप्ते गोगए हैIns auditory कर लेते हैं इसके लिए कादवी मेरे तेल कर लिया है और कोफ्ते को तिरी तिरी करके उसमें डाल देंगे और लोड़ पी मेडियम फ्रेम पर इस तरह से घुमाते वे उसे फ्राइ कर लेंगे ताकि वह अंदर तक अच्छे से सिख जाए और जब वह गोल्डन म्राउन हो जाएगी तब उसे निकाल लेंगे कोफ्तों को हाई फ्लेम पर कभी में ना फ्राइ करें दोस्तों नहीं तो उपर से फ्राइ हो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्छे रह जाएंगे तो इसी तरह से हमने सभी कोफ्ते को गोल्डन म्राउन होने तक अच्छे से फ्राइ कर लिया है और इसे निकाल लेंगे कोटि तो फ्राई हो चुके हैं अब इसकी गρεवी बना लेते हैं तो ग्रेवी बनाने के लिए कड़ाई में तेल डाल लिया हैं अब उस में खड़े मसाले में लिया है। दो लांग, एक तेजबता और एक लाल मिर्ची अब उसमें चौप के वे मिटिम साइज के प्याज डालेंगे और उसे गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे जब वो गोल्डन ब्राउन हो जाएगे तब उसमें हमने जो मसाले के पेष्ट तयार करके रखे थे उसे डालेंगे, उसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे और एक छोटी चमच कास्मेरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे इसे क्रेणी में करार बहुत अच्छा आता है एक छोटी चमच धनिया पाउडर डालेंगे एक चुटी चमच लाल वेच पौरर डालेंगे एक चुटी चमच जीरा पौरर डालेंगे और इन सभी मसालों को अच्छे से मूल लेंगे मसाले जब अच्छे से बुन जाएंगे तब उसमें हमने एक कटोरी डई लिया है जίसे अच्छी से फैट लिया था उसे डालेंगे और जब डई डालेंगे उस ताइम पर गैस का फिलम लो करते या फिर बन करते और उसे अच्छे से जब मिला ले तब गैस अन करें और लोग लेंपर धीमे आज पर उसे दीरी दीरी बुनेंगे ऐसा करने से दई भड़ती नहीं और मसालों के साथ अच्छे से बुन जाती है तो दई और मसाली अच्छे से बुन चुके हैं तो उसमें अपनी ग्रेवी की इसके साब से पानी डालेंगे और अब उसमें एक चोटी चमच गरम अस्टाला और स्वाथ के नुशार नमक एड़ कर देंगे थोड़ी सी कस्तुरी मेथी डालेंगे फ्लेवर के लिए इसे ग्रेवी में बहुत अच्छा फ्लेवर आजाता है और धकल लगा करके उसे देर बाद देखिए ग्रेवी हमारे अच्छे से गड़ी हो चुकी है अब उसमें हम अपने बनाए हुए सारे कोपते डाल देंगे कोपते डालने के बाद 2-3 मिनट लो फ्लेम पर इसे डखा लागा करके थोड़े देर और पकाएंगे उसके बाद गेस बंद कर देंगे और पहले से ठीक हो चुकी है और कोपते के अंदर भी अच्छे से ग्रेवी जा चुकी है और हमारे कोपते भी बहुत सौप्ट हो चुके हैं तो चलिए इसे निकाल लेते हैं तो रेस्पी अच्छे लगे तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें बेल एकन को प्रेस कर दे तापकि मेरे आने वाले वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आप लोगों असानी से मिल जाएं इस तरह से कुपते बनाएं दोस्तों बहुत ही टेस्टे और स्वादिश्ट कुपते बनते हैं तो लीजिए तयार है बहुत ही मज़ेदार और स्वादेश्ट वोल की कोपते तो आप ही से घर पर बनाए और रेस्पी कैसी लगी कॉमेंट करके जुरू बढ़ता है तो मिलते हैं अगली रेस्पी में थेंक्स पूर वाचिंग माई रेस्पीस